प्रेसेंट टीचर हलो चैंपियर्स आज हम लोग चैप्टेट 7 दो ओ साव्ड में न्यू टोपिक स्टड़ी करेंगे न्यू टोपिक है स्टेंज लूप एट पीक्चर मिन्स स्टेंज लूप मिन्स क्या होता है देखना मिन्स स्टेंज ये पीक्चर दिया होगा है इसको देखो and write their name और उसके name write करो मिन्स लीखो मिन्स स्टेंज ये कौन से object का picture है इसको देखना है और उसका name write करना है understood早i चलिए first picture देखते है क्या है क्या है स्टेंज देखो और बता हो हम लोग utensils में use करते हैं क्या करते हैं इसको ये है pot क्या है pot pot का spelling क्या होता स्टेंस pot का spelling होता है p o t pot क्या राइख रहेंगे p o t pot सामने क्या होता स्टेंस pot p o t pot pot p o t pot नेक्स डेक्स का पिच्चर है ये क्या स्टेंस ये है rod rod सामने क्या राइख रहेंगे पहले बताओ rod का spelling क्या होता है तो rod का spelling होता है r o d क्या बुलेंगे rod चलिए राइख करते हैं r o d rod सामने क्या होता स्टेंस r o d rod क्या स्टेंस का पिच्चर है कि सब्जेक्ट का पिच्चर है ये है rod नेक्स डेक्ट है क्या है स्टेंस ये क्या है इसमें आप लोग अब्जेक्ट फील करके और इसको बंद करके रख देते हैं तो स्टेंस क्या है बताओ देखो और बताओ ये है box क्या है box कैसे राज करेंगे b o x box b o x box सामने क्या होता स्टेंस b o x box क्या है box नफ्स बिते क्या स्टेंस ये क्या है ये है कब और कब पे क्या है t t कैसा होता है t hot होता है या cold होता है तो t आपका hot होता है गर्म होता है मिशंस क्या हएं राइट करेंगे hot hot का स्टेंस क्या नफ्स डखते है क्या स्टेंस का त्डीकर द्रीशंस ये क्या है? ये है तो क्या है? तो कैसे राच करेंगे? स्पेलिंग क्या होता श्वेंज? स्पेलिंग होता है टी ओ पी तो सामद क्या हो श्वेंज? तो ओ पो तो नच्ट अच्ट है क्या श्वेंज? ये क्या है? ये है डोट क्या है? डोट स्पेलिंग क्या होता श्वेंज? तो स्पेलिंग होगा डी ओ टी डोट सामद क्या होता श्वेंज? डोट कर डो, ओ, ट, डोट, डी, ओ, टी, डोट, अंडेस्टूट, चलिए हम लोग जो वर्ड बनाये हैं, इसको एक पर्फिर से, वर्ड के साथ रीद कर लेते हैं, P, O, T, पोट, र, O, D, रोल, H, O, T, होट, T, O, P, टोट, D, O, X, बोट, D, O, T, डोट, तो, स्टेंज, यह हम लोग पिक्चर के साथ, O, सांड वर्ड कैसे उसका नेम राइट के जाता है, अब्जिक्ट को देख करके कैसे उसका नेम राइट करेंगे, यह हम लोग सीखे है, I hope, स्टेंज, यह आपको समर्जमें आया होगा, O, के स्टेंज, थैंक यू,